निमत चिले के सिंगौली निवासी संजे कुमार पिता प्रकास चंडर और उनकी पतनी सीमा दीवी ने एस पिक कारेले पहांच कर शिकायत की है कि उनके स्वयम के 32 के प्लाट पर सफाई और लेवलिंग कराते समय उनके साथ आशी शौकीन और मुकेश महता ने जबरन मारपीट की वहाँ पर जिस जेसी बी के माध्यम से लेवलिंग कारी किया जा रहा था उसे तोड़ पोड़ दिया संजे ने अपनी शिकायत में कहा है कि आउरोपियों ने उनकी पत्नी पर जान लिवा हमला करा और उसे लहुलुहान कर दिया जिस पर पुलिस ने अप्चारी कारवाही करती हुए आउरोपियों के खिलाफ मामुली धाराओ में मुकदमा दर्ज कर लिया और आउरोपियों को सरक्षन दिया गया सिंगॉली पुलिस ने उल्टा हम फर्यादियों के खिलाफ क्रॉस कायमी कर ली संजे का कहना है कि आउरोपिय हमारी जमीन पर जबरन कबजा करना चाहा रहे है संजे के परिजनों ने नियाए की गुहार लगाते हुए कहा कि हमारी खिलाफ दैर मुकदमे को निरस्ट कर आउरोपियों के विरुद धारा 307 में कायमी की जाए और हमें सुरक्षा प्रदान करावे मेता मेरा नाम है और मेरे जो एक भूखंड की लड़ई है जो त्रीवाली के एक दिन पहले गटना हुई मेरी पत्नी के साथ और मेरे साथ इतनी बैंकर मार्क वीट हुई कि हम जव्यान से मानने तक की नोबत आ गई और मेरी जमीन पर कोई मेरे पीचे मेरे अंकल मेरी जमीन को हड़बने की कोशिछ की जा right और उन्होंने अभी इस मामले में जो पुंद बाया है यो स मामले में बहूं है कोई कारव है कि जबकि और हमारे उपर क्रास कायमी गडिन आरमल धारायएँ लगा दी और हमारी ज्रिवी से करें थे हमारा प्लार नकाल सफ़कि दे तो उस मिसमें जिद्च कोई जब्ति कर लिया और जैसी पी कोई नहीं चोड़ रहे हैं उसके लिए अस्पताल में नीमस देफर किया गया उसके सर पर इतनी गहरी चोट ही उसका खून बह गया ब्योंस हो गई वहां से फिर नीमस देफर किया गया चोटी पकड़ के खीचा गया उसको और काफी मुश्किल से हम जान बचा कर थाने पहुंचे तो भी थाने वालों ने हमारे साथ कोई सई साथ कारवई नहीं की है इसलिए हम एस्पी साथ को ग्यापन देने आएं निमेधन करने आएं कि हमारे उपर जो कायमी की गई है उसको खात्मा किया जाए और हमारे पट्टे की भूमी हमें दिला ही जाए और 307 की कारवई की जाए पत्थर से मेरा सीर फोड़ा इसलिए मेरे एक लेडी जू मेरे उपरो हाथ नहीं उटा सकते उससे हाप मडर का केस लगाए निमच ते अब्दुलली रानी के साथ परन रौश इंदेकर इपॉट